नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मोहन और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल MK GYAN. दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे, जब भी आप कोई अगर कोई प्रॉपर्टी खरीदते हो तो आपको ये ज़रूरी जो है चेक करना जो एक ज़रूरी होता है, जैसे कि उसका असली मालिक कौन है और वो प्रॉपर्टी जो है कोई भी जो फ्रॉड में जो है नहीं है। तो ये सब चेक करने के लिए आज इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप कैसे चेक कर सकते हो। जैसे कि मान लीजिए कि आपने कोई प्रॉपर्टी खरीदी है, आप जो इसमें अपना पूरा लाइफ इनकम जो है लगा देते हो और आपको जो है फ्रॉड से बचने के लिए, तो दोस्तों Delhi में जो है प्रॉपर्टी को कैसे ऑनलाइन चेक किया जाता है। तो दोस्तों वो प्रॉपर्टी की जो लीज रीड होती है, जो रजिस्ट्रेशन की है, वो आपको जो है ऑनलाइन अवेलेबल मिल जाएगी। और, और कोई भी आपकी जो प्रॉपर्टी की पूरी जो डिटेल होती है वो सब जो है ऑनलाइन मिल जाती है दोस्तों। क्योंकि Delhi की जितनी भी प्रॉपर्टी डिटेल्स है वो आप ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हो, या कोई भी ज़मीन में जो गिरवी रखी गई है तो उसकी भी जो है डिटेल्स आपको जो है ऑनलाइन में मिल जाएगी दोस्तों। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले दोस्तों आपका चैनल नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर रेड दबा के साथ में बेल आइकन दबाना ना भूल दोस्तों। मैं ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ दोस्तों। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप कोई Delhi में प्रॉपर्टी की जो है डिटेल्स देखना चाहते हो तो Delhi आपको जो है क्रोम ब्राउज़र में टाइप करना है Delhi property registration. जैसे ही आप इसे टाइप करोगे तो यहाँ पर जो है D O R I S Delhi government dot in जो ये ऑफिशियल website है दोस्तों इसकी रेवेन्यू डिपार्टमेंट की। तो, तो ये ऑफिशियल website है Delhi online registration information system. तो यहाँ से जो है आप अपने जो Delhi के भी कितने भी प्रॉपर्टी है उसकी सबकी डिटेल्स आप जो है यहाँ से चेक कर सकते हो। तो किसकी नाम पर है, फर्स्ट ओनर कौन है, सेकंड ओनर कौन है, कितने एरिया पे है और कितने लीज पर है, वो सब आप जो है चेक कर सकते हो। तो यहाँ से एक है ई वैल्यूएशन जिस पे आप जो है कैलकुलेट कर सकते हो उसके प्रॉपर्टी का, और दूसरा है ई सर्च। तो हम यहाँ पर अभी प्रॉपर्टी करेंगे तो ई सर्च पे हमें क्लिक करना है, सिर्फ प्रॉपर्टी हमें डिटेल्स देखनी है। तो ई सर्च में टाइप करते ही जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर सर्च बाय नेम से आ रहा है, search by property address and complete search और स्पेसिफिकली सर्च। तो यहाँ अभी हम नेम से सर्च करते हैं। एग्जाम फॉर एग्जांपल के लिए जैसे अगर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं पता तो आपका नाम पता है तो आप नम, नम, नाम से डालोगे तो यहाँ पर सर्च बाय नेम, तो यहाँ लोकेलिटी डालोगे यहाँ पर। उसके बाद है सिलेक्ट पार्ट, तो यहाँ पर फर्स्ट पार्टी है, सेकंड पार्टी है। दोस्तों फर्स्ट पार्टी वो हो गया जिसने बेचा है और सेकंड पार्टी वो हो गया जिसने ख़रीदा है। तो रिसेंटली में जो मतलब करंट होता है वो सेकंड पार्टी का आपको यहाँ पर नाम लिखना पड़ेगा, फिर कैप्चर कोड डाल के आपको सर्च करना है। तो यहाँ पर इस तरीके से आप करना है, ये ध्यान रखना सेकंड पार्टी ही आपका जगह जो आप करंट प्रॉपर्टी डिटेल देख रहे हो तो आपको सेकंड पार्ट जो है पार्टी का नाम यहाँ पर लिखना होगा। तो फटाफट से मैं लोकेलिटी जैसे फॉर एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पर जो है लोकेलिटी मतलब ईस्ट Delhi का सर्च करता हूँ। तो यहाँ पर जो है आप जैसे द्वारका हो, रोहिणी हो, तो आप वह उस साइड के भी हो तो आप वहाँ से लिख सकते हो। मैं यहाँ ईस्ट Delhi लक्ष्मी नगर का फॉर एग्जांपल के लिए सर्च कर रहा हूँ तो यहाँ पर जो है लिख दिया। उसके बाद है सेकंड पार्टी, आप ध्यान रखना आप करंट का लिखा रहे हो दोस्तों, ऑनर का नाम, डिटेल्स, प्रॉपर्टी डिटेल्स, आप जो है सेकंड पार्टी का लोगे। फर्स्ट पार्टी वो जिसने बेचा है, सेकंड पार्टी वो जिसने ख़रीदा है। तो यहाँ से देख सकते हो दोस्तों ऑनर का आपको यहाँ पर नाम लिख देना। तो मैं यहाँ पर अपना ही नाम रखता हूँ, तो एग्जाम्पल के लिए आप अपना जिसका भी आप सर्च कर रहे हो उसमें नाम टाइप करना है, क्योंकि आपको यहाँ पर अगर उनका रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं पता तो। तो ये देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर मैंने नाम लिख दिया और कैप्चर कोड डाल के इसे सबमिट कर देना है। तो जैसे ही आप जो है सर्च करोगे तो जितने भी आपके जो आपने लोकेलिटी एरिया है यानी लक्ष्मी नगर में, तो ये सब जो है सर्च बाय नेम से जो है सब रजिस्ट्रेशन यहाँ पर जो है गीता कॉलोनी दिखा रहा है, क्योंकि मैंने ईस्ट Delhi का किया था। तो ये सब उनकी डिटेल आ चुकी है, जो है रजिस्ट्रेशन नंबर भी है और रजिस्ट्रेशन डेट भी है, फर्स्ट पार्टी का भी नाम जिसने बेचा था और सेकंड पार्टी का नाम जिसने ख़रीदा था, उसके बाद प्रॉपर्टी एड्रेस भी लिखा हुआ है, एरिया भी दिखाया हुआ है और यहाँ पर लिखा हुआ है डीप मतलब leave with security up to five year का यहाँ पर जो है लीव में दे रखा है इनने। और यहाँ पर सब ऐसे आप जो है इसे चेक कर सकते हो। ये तो हो गया दोस्तों आपको सर्च बाय नाम से, जो मतलब नेम से आपको चेक करना है। अब बताता हूँ, अगर आपको सर्च बाय प्रॉपर्टी एड्रेस से, मतलब आपको सिर्फ और सिर्फ एड्रेस पता है, तो उससे भी जो है आप सेकंड वाले पे क्लिक करोगे तो उसमें आप जो है प्रॉपर्टी एड्रेस टाइप करोगे और कैप्चर कोड डाल के सर्च कर दोगे, तो सिंपल तरीके से आपको यहाँ पर जो है शो होने लग जाएगा। फॉर एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ पर जो है आपको लंबी वीडियो जाएगी इसलिए मैंने यहाँ पर अभी नहीं कर रहा हूँ। तो इस तरीके से आप जो है एड्रेस से भी कैप्चर कोड डाल के सर्च कर देना दोस्तों। उसके बाद थर्ड ऑप्शन में दोस्तों ये तो हो गया प्रॉपर्टी की एड्रेस टाइप करके। उसके बाद है थर्ड ऑप्शन है कंप्लीट सर्च, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले देख रहा हूँ। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन डिटेल्स पता है आपको, अगर नाम नहीं पता तो आप जो है स्पेसिफिक सर्च पे क्लिक करोगे। तो अगर आपको नाम नहीं पता, सिर्फ रजिस्ट्रेशन डिटेल्स पता है, तो आप जो है उस डिटेल्स को डाल के यहाँ से जो है आप जो है प्रॉपर्टी जिसकी भी सर्च कर रहे हो वो कर सकते हो, अगर आपको नाम नहीं पता तो। तो यहाँ पर जो है एस आर ओ लिस्ट, मतलब सब रजिस्ट्रार ऑफिस, जो आप जो है यहाँ पर जो है लिस्ट है, वहाँ से आप जो है टाइप कर दोगे। तो मैंने ईस्ट Delhi का किया था, तो यहाँ पर जो है ईस्ट Delhi का गीता कॉलोनी मतलब लक्ष्मी नगर का किया था, तो यहाँ पर जो है सब रजिस्ट्रार ऑफिस गीता कॉलोनी में जो ये पड़ता है, तो मैं इस जो है क्लिक कर दूंगा ईस्ट गीता कॉलोनी, क्योंकि मैं जो लोकेलिटी है वो लक्ष्मी नगर का कर रहा हूँ। तो सिंपल वही आपका देख रहा हूँ मैं एग्जांपल के लिए, जो मैंने पहले सर्च किया था जिस नाम से, तो वो दोबारा इससे आता ही नहीं आता है। तो यहाँ पर हमें ये पता चल गया। फिर रजिस्ट्रेशन नंबर जो पता था हमें, सिंपल वही डाल रहा हूँ जो अभी मैंने पहले सर्च किया था। उसके बाद है रजिस्ट्रेशन ईयर, तो 2011 और टू 2012 से वो सिलेक्ट था, तो वही मैं इसे यहाँ टाइप कर देता हूँ दोस्तों। उसके बाद है बुक नंबर, तो ये तो एक ही था। उसके बाद यहाँ कैप्चर कोड डाल के इसे सर्च कर देना है। देखता हूँ कि ये वही डिटेल्स लेता है या नहीं लेता। तो मैंने जो है पहले जो सर्च किया था फॉर एग्जांपल के लिए, वही मैंने यहाँ पर दोबारा से इस पर जो है रजिस्ट्रेशन डिटेल्स टाइप करके, क्योंकि इस पर नाम नहीं पता अगर आपको, तो आपको रजिस्ट्रेशन डिटेल्स पता है तो आप इस तरीके से देख सकते हो दोस्तों, वही डिटेल्स जो है शो हो गई। यानी कि जो आप रजिस्ट्रेशन आपका नाम नहीं पता तो आपको रजिस्ट्रेशन डिटेल्स पता है, तो आप जो है इस तरीके से जो है ये कर सकते हो। अब बात आती है दोस्तों चौथे तरीके की, जो है कंप्लीट सर्च। मतलब अगर आपको कुछ भी नहीं पता, आपको जो है विदाउट रजिस्ट्रेशन ईयर या विद रजिस्ट्रेशन ईयर सेम आपका यही प्रोसेस रहेगा।
तो आपको बस अगर आपको कुछ नहीं पता तो आपको थोड़ी बहुत इसमें कंप्लीट सर्च में जाओगे। उसके बाद वही एस आर ओ में आपको गीता कॉलोनी जैसे मैंने टाइप किया था, उसके बाद लोकेलिटी में जो लक्ष्मी नगर था वही यहाँ पर आपने टाइप कर दिया। उसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन ईयर अगर आपको पता है तो आप फिल करना, नहीं पता तो आप इसे छोड़ देना। उसके बाद इसको आपको कुछ भरने की ज़रूरत नहीं दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर जो है डेथ नेम जो है वो मैं डाल दूँगा सेल, फॉर सेल के लिए हम जो है सर्च कर रहे हैं। तो यहाँ बहुत से ऑप्शन मिलेंगे आपको, तो मैं यहाँ पर सेल डेट डाल देता हूँ दोस्तों। तो जैसे ही मैं इसे सेल डेट करके फिर आपको जो है सिंपल से कैप्चर कोड डालना है और इसे सर्च कर देना है। तो आपके जितने भी लोकेलिटी में एरिया में प्रॉपर्टी है वो सब आ जाएगी, क्योंकि आपको फुल डिटेल नहीं पता है तो आप जो है कंप्लीट सर्च से भी इसमें डिटेल डाल के जिस जैसे जैसे मैंने बताया है वो सब आपको डेटा डाल के आपको यहाँ पर चेक करना है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने यहाँ पर सर्च करके करा था कैप्चर कोड डाल के, तो यहाँ बहुत से जो है प्रॉपर्टी आ चुकी है, तो उसके रजिस्ट्रेशन नंबर भी आ चुके हैं। अगर आपको नहीं पता तो आप ऐसे सर्च कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर जो है हर किसी की डिटेल है, मगर इसमें थोड़ा बहुत आपको मुश्किल पड़ेगा। अगर आपको नाम पता है या रजिस्ट्रेशन डिटेल्स पता है तो आप सेकंड और फर्स्ट जो है आप सर्च करके कर सकते हो दोस्तों।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेशन लगी तो वीडियो को लाइक करके जाना, आपको कोई दिक्कत है या कमेंट पर आपको बता सकते हो दोस्तों। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करना, रेड के साथ में बेल आइकन दबाना ना भूल दोस्तों। मैं ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो लाता रहता हूँ दोस्तों। तो, तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के दोस्तों नमस्कार।